नमस्कार, जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे और अच्छे से अपनी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे होंगे। Very good morning to all of you. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने bihar utkarsh परिवार में। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि हम साप्ताहिक करंट अफेयर को भी डील करते हैं और मैं कोशिश किया करूंगा कि संडे संडे आपको साप्ताहिक करंट अफेयर दे दूं, जिसके चलते रेगुलर जो करंट अफेयर है वो डिस्टर्ब ना हो। ठीक है, तो आज संडे है और संडे के दिन मैं आपको पिछले सप्ताह के मतलब एक सितंबर से लेके बेसिकली छः सात सितंबर तक के करंट अफेयर जो है वो मुहैया करवा दूंगा एक ही क्लास में रैपिड फायर तरीके से। ज़्यादा लंबा समय भी नहीं लूँगा, मतलब एक घंटा दो घंटे ऐसा कुछ नहीं, तीस पैंतीस मिनट में सारे के सारे जो बेसिकली लास्ट वीक के करंट अफेयर थे वो मैं आपको कंप्लीट करवा दूंगा। तो चलिए भगवान को प्रणाम करते हैं, भगवान से आशीर्वाद लेते हैं कि हे भगवान अपनी दया दृष्टि हम पे बनाए रखें, जो भी काम हम मेहनत और ईमानदारी के बल पे करना चाहते हैं उसमें हमारा साथ अवश्य दे। सुविचार है, कुछ ज़्यादा ख्वाहिशें नहीं हैं ज़िंदगी तुझसे, कुछ ज़्यादा ख्वाहिशें नहीं हैं ए ज़िंदगी तुझसे, बस मेरा अगला कदम पिछले से बेहतरीन हो, बस इतनी ही ख्वाहिश है मेरी। चलिए जी, पहला सवाल है, आठवां महिला एशियाई हॉकी चैंपियनशिप ट्रॉफी 2024 की मेज़बानी कौन सा देश करेगा? ऑप्शन में है सर आपकी स्क्रीन पर, ऑप्शन में है भारत, ऑप्शन में है यहाँ पे चाइना, जापान या फिर मलेशिया। तो इसके बारे में हमने पढ़ा था, बेसिकली नवंबर के महीने में ये आपको देखने के लिए मिलेगी और इसकी मेज़बानी भारत करेगा। और भारत में इसकी मेज़बानी कहाँ की जाएगी? तो भारत में इसकी मेज़बानी Bihar में की जाएगी। तो ऑप्शन नंबर ए सवाल का सही जवाब है। हॉकी में हाल ही में आपको पता है कि जो ओलंपिक्स करवाए गए हैं वहाँ हॉकी मेंस टीम को, हॉकी मेंस टीम को दिया गया है, मतलब बेसिकली उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। इसी के साथ भारत को कुल मिला के जो हॉकी है उसमें तेरह पदक मिल चुके हैं, जिसमें से आपको आठ गोल्ड मिलते हैं, एक सिल्वर मिलता है और चार ब्रॉन्ज मेडल देखने के लिए मिलेंगे। पी आर श्रीजेश जी के बारे में आप जानते हैं। इसके अलावा हरमनप्रीत सिंह आपको कप्तान मिल जाएंगे हॉकी टीम के। <clears throat> अगला सवाल है <coughs> nutrition week, nutrition week, nutrition सप्ताह जो मनाया जाता है वो कब मनाया जाता है? तो एक से लेके सात, मतलब बेसिकली फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर जो है वो न्यूट्रिशन वीक के रूप में आपको मिलता है। और थीम थी इस बार न्यूट्रिशियस डाइट फॉर एवरीवन। तो फर्स्ट नहीं, first week of September, option number C सवाल का सही जवाब है। और इसकी थीम अगर आप देखेंगे, इसका विषय अगर आप देखेंगे तो nutritious, nutritious diet for everyone, nutritious diet for everyone, यहाँ पर आपको इसकी थीम मिल जाएगी, यहाँ पर ये आपको इसका विषय मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये थीम आप देख सकते हैं, मतलब बेसिकली चित्र आप देख सकते हैं एक से लेके सात सितंबर। अगला है उन्नीस सौ सतासी तमिलनाडु कैडर के वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी, आईएएस अधिकारी डॉक्टर टीवी सोमनाथन ने भारत के कैबिनेट सचिव का पदभार संभालते हुए उन्होंने इस पद पर किसे प्रतिस्थापित किया है? तो राजीव गाबा साहब को उन्होंने प्रतिस्थापित किया है। राजीव गाबा साहब सबसे अधिक समय तक <clears throat> सबसे अधिक समय तक इस पद पर रहे हैं, इस पद पर <coughs> रहे हैं, ठीक। सबसे अधिक समय तक ये आपको इस पद पर बैठने वाले व्यक्ति मिल जाएंगे, राजीव गाबा साहब। ये यहाँ पर चित्र आप देख सकते हैं, दोनों का ही चित्र आपके सामने आपकी स्क्रीन पर है। अगला है, पेरू के लीमा में आयोजित विश्व अंडर 20 एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2024 में आरती ने भारत के लिए पहला पदक जीता है। उन्होंने किस स्पर्धा में कांस्य पदक जीता है? बेसिकली ब्रॉन्ज मेडल जीता है। तो यहाँ पर 10,000 मीटर रेस वॉक में ये पदक जीता गया है। ऑप्शन नंबर ए सवाल का सही और सटीक जवाब है। इसमें अगर हम बात करें सिल्वर और जो गोल्ड मेडल था वो चाइना की दोनों खिलाड़ियों ने जीता था, इसके बारे में हमने डिस्कस किया था। <clears throat> ये चित्र आप देख सकते हैं यहाँ पे। अगला है सर, मूडीज़ ने 2024 के लिए भारत के विकास पूर्व अनुमान को संशोधित किया है। अब कितनी विकास दर बताई है? तो 7.2% यहाँ पर विकास दर बताई है मूडीज़ ने। इसके साथ साथ 2025 के लिए जो विकास दर बताई थी पहले मूडीज़ ने, उसे भी चेंज किया है, उसमें भी तब्दीली की है, वहाँ 6.6% बताई है विकास दर। नेक्स्ट देखिए, अगला सवाल स्क्रीन पर है। अगला सवाल है, भारतीय नौसेना ने हाल ही में दूसरा परमाणु संचालित बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी का जलवतरण जलवतरण किया है। इस पनडुब्बी का नाम क्या है? इस पनडुब्बी का नाम है आईएनएस अरिघात, ठीक है। इसके अलावा आईएनएस अरिहंत आपको प्रथम मिल जाती है, आईएनएस अरिघात आपको दूसरी मिल जाती है। चाइना के पास ऐसी छः पनडुब्बियां हैं न्यूक्लियर कैपेबल जो पनडुब्बी होती हैं। भारत के पास दो है, तीसरी बन रही है, छः महीने के अंदर बनने का अनुमान है कि बनकर तैयार हो जाएगी। अगर भारत को टू फ्रंट वॉर के लिए तैयारी करनी है तो भारत के पास ऐसी और कई पनडुब्बियाँ होनी चाहिए। न्यूक्लियर पावर की अगर हम बात करें तो इसे बाहर बार फ्यूल करने के लिए पानी से ऊपर नहीं आना पड़ता। एक बार पानी के नीचे जाने के बाद ये अदृश्य हो जाती है, जिसके चलते जो हमारा दुश्मन है उसे पता ही नहीं चलता कि कितनी करीब जाकर खड़ी हुई है ये उसके सीमा के या उसके बॉर्डर के। तो आईएनएस अरिघात इस सवाल का सही जवाब है, ऑप्शन नंबर सी। इससे संबंधित सारे पॉइंट हमने डिस्कस किए थे। के फोर रेंज की मिसाइल पैंतीस सौ किलोमीटर, के पंद्रह सागरिका सात सौ पचास किलोमीटर रेंज है इसकी। इसकी स्पीड जो आपको मिल जाती है सर वो चौवालीस किलोमीटर मिल जाती है, ठीक। <coughs> चलिए जी, आगे है साइक्लोन आसना, जो कि बेसिकली करंट अफेयर की न्यूज़ में घूमा है। ये आंध्र प्रदेश, गुजरात, राजस्थान इस क्षेत्र में इससे बारिश हुई है। इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो रन ऑफ कच्छ के क्षेत्र से निकला है, अरेबियन सी में डेवलप हुआ था। इसका नाम आसना किसके द्वारा दिया गया है? तो नल्लिस्तान के द्वारा बेसिकली इसका नाम दिया गया है, जिसका अर्थ आपको मिल जाएगा the one to be acknowledge और प्रेस्ड, इसका अर्थ आपको मिल जाएगा ये, ठीक, क्लियर। अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर है।
अगला सवाल है कि देश का पहला डब्ल्यू एच ओ मान्यता प्राप्त स्वास्थ्य शहर धुलिखेल कौन से देश में मौजूद है? तो ये नेपाल में आपको देखने के लिए मिलेगा। इसके साथ साथ अगर हम बात करें डब्ल्यू एच ओ के बारे में तो डब्ल्यू एच ओ की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी सर सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस, नाइनटीन फोर्टी एट को इसकी स्थापना हुई थी, जिसके चलते सालाना सात अप्रैल को ही मनाया जाता है। क्या सालाना सात अप्रैल को मनाते हैं? World health day. World health day यहाँ पर मनाया जाता है, विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है सालाना सात अप्रैल को। सवाल का सही जवाब क्या है? नेपाल इस सवाल का सही जवाब था। खड़ग प्रसाद ओली, के पी ओली। इसके अलावा Bihar के वो कौन कौन से ज़िले हैं जो नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। तो कुल मिला के सात ऐसे ज़िले हैं सर Bihar के जो सीमा साझा करते हैं किसके साथ? नेपाल के साथ। ठीक है जी। खड़गिया, किशनगंज, अररिया, सुपौल, ठीक है, इसे कसम में एस ए कर दिया जाए। चलो चलिए जी, तो ये सात डिस्ट्रिक्ट, सात जिले आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। ठीक, आगे है, संयुक्त राष्ट्र ने हाल ही में मानवीय संकटों के लिए सौ मिलियन का आवंटन किया है। कितने देशों को ये पैसा दिया जाएगा? तो दस देशों को ये पैसा दिया जाने था। टेन कंट्रीज़ यहाँ पर आपको मिल जाएंगी और टेन कंट्रीज़ के जो नाम है वो यहाँ आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। कितनी कंट्रीज़ के नाम? तो टेन कंट्रीज़ के नाम आपको यहाँ मिल जाएंगे। सबसे ज़्यादा यमन को, Ethiopia, Myanmar, Mali, Burkina Faso, Haiti, Cameroon, Mozambique, Burundi और मालविया। इस क्वेश्चन को डिस्कस करते हुए आपको याद होगा हमने करंट अफेयर में डिस्कस किया था हॉर्न ऑफ अफ्रीका को, और मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को देखते हुए कमेंट बॉक्स में ऑफलाइन में छोड़कर जाएंगे कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका में कौन-कौन सी कंट्रीज़ जो हैं वो शामिल थी। इथोपिया, सोमालिया और कौन सी countries basically horn of Africa में शामिल थी। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत ने पर्यटन के क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के लिए किस देश के साथ समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो सर ये हस्ताक्षर जो भारत ने किए हैं वो मलेशिया के साथ किए हैं। ऑप्शन नंबर डी सवाल का सही जवाब है। मलेशिया इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर है, ये आप देख सकते हैं।
<clears throat> आगे है वर्ल्ड कोकोनट डे, हमने पढ़ा था इसके बारे में, वर्ल्ड कोकोनट डे के बारे में। और सवाल यहाँ पर है कि वर्ल्ड कोकोनट डे इसकी शुरुआत कब की गई थी? तो इसकी शुरुआत की गई थी वर्ष 2009 में, 2009 में इसकी शुरुआत की गई थी वर्ल्ड कोकोनट डे की। 2 सितंबर को सालाना मनाया जाता है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो 2 सितंबर ये लिखा हुआ है, 2 सितंबर को सालाना वर्ल्ड कोकोनट डे मनाते हैं। सबसे ज़्यादा कोकोनट की जो प्रोडक्शन है वो कौन सा देश करता है, भारत में कौन सा राज्य करता है, इसे हमने बहुत अच्छे से करंट अफेयर में कवर किया था। आगे है नीतीश कुमार, कुमार नीतीश ने गोल्ड मेडल जीता है निम्नलिखित में से किस खेल में? तो यहाँ पर बैडमिंटन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। बैडमिंटन में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है कुमार नीतीश जी ने। ठीक है, भारत ने कुल मिला के 6 स्वर्ण पदक जीते हैं सर। ठीक है, 6 स्वर्ण पदक, 27 के आसपास मेडल जो थे कल तक भारत के हो चुके थे। <coughs> अगली खबर है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किस अवसर पर स्मारक डाक टिकट जारी किया है? तो ये सुप्रीम कोर्ट के सेवेंटिएथ पे इसे ज्वाइन किया गया। मोदी जी के साथ डी वाई चंद्रचूड़ भी मौजूद थे, why we Chandrachud के बेटे। Why we Chandrachud जो कि भारत के 16वें नंबर के मुख्य न्यायाधीश थे, वो इनके पिता थे। ठीक। <clears throat> अगला सवाल है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हाल ही में किस मंच पर दर्शकों को संबोधित किया है? तो ये संबोधित किया है the Economics Times World Leader Forum की ये मीटिंग हुई थी, इसमें मोदी जी ने संबोधित किया है। नेक्स्ट देखिए, अगला है ड्यूरिंग भाजपा सदस्यता अभियान। भाजपा सदस्यता अभियान 2024 के तहत पहला सदस्य कौन बना है? तो मोदी जी जो हैं वो पहले सदस्य बने हैं, इनकी जो सदस्यता है उसे रिन्यू किया गया है। इसके अलावा रिसेंटली लाल किशन आडवाणी जी की 96 वर्ष की आयु में बीजेपी की जो सदस्यता है उसे रिन्यू किया गया है। ठीक, <coughs> तो सबसे बुजुर्ग सदस्य भी हो जाएंगे भाई बीजेपी के, वो याद रखना, 96 ईयर्स की एज है उनकी। आगे है सेवन्थ राष्ट्रीय पोषण माह, सातवां राष्ट्रीय पोषण माह किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये संभालती हैं महिला एवं बाल विकास मंत्रालय। कौन सा मंत्रालय? अन्नपूर्णा जी, महिला एवं बाल विकास, महिला एवं बाल विकास मंत्री ये आपको देखने के लिए मिल जाएंगी अन्नपूर्णा देवी जी। ठीक, क्लियर। <coughs> फास्टली कवर करेंगे क्योंकि अगर हम धीरे धीरे चलेंगे तो भाई फिर तो रिवीजन का फ़ायदा ही नहीं है। ठीक, रिवीजन हमें करना है तो ज़्यादा जल्दी से तेज़ी तेज़ी से रिवीजन करेंगे। रेमन मैग्सेसे अवार्ड का बेसिकली ऐलान हुआ, नवंबर के महीने में दिए जाएंगे। रेमन मैग्सेसे, रेमन मैग्सेसे अवार्ड जो है वो एशिया के नोबेल प्राइज़ कहलाते हैं। पहली भारतीय महिला कौन थी जिन्हें दिया गया? दूसरी भारतीय महिला कौन थी जिन्हें दिया गया? इसके अलावा जयप्रकाश नारायण जी को 1965 में दिया गया, विनोबा भावे जी को 1958 में। बहुत ही अच्छे से मैंने लिखवाए हैं इससे संबंधित static gk के प्रश्न। सवाल का सही जवाब क्या है? सवाल का सही जवाब है हायाओ मियाजाकी। <clears throat> जापानीज व्यक्ति मिल जाएंगे ये आपको। कौन से व्यक्ति? तो ये आपको यहाँ पे जापानीज व्यक्ति देखने के लिए मिलेंगे। ठीक, इस तरीके से क्वेश्चन पूछ सकता है एग्जाम में, ध्यान रखिएगा।
आगे है sir FICCI, FICCI youth icon award किसे दिया गया है? तो आयुष्मान खुराना और नीरज चोपड़ा साहब को फिक्की यूथ आइकन अवार्ड दिया गया है। फिक्की की स्थापना किसके द्वारा की गई थी, कब की गई? 1927 में। कौन से वो व्यक्ति थे दो जिनके द्वारा स्थापना करवाई गई? एक बिरला थे, दूसरे कौन थे? तो ये सब static gk में कवर किया है। करंट में यही क्वेश्चन था, static gk में इससे संबंधित बहुत सारे फैक्ट्स हमने कवर किए थे। <coughs> नेक्स्ट है दुरंद कप कौन जीता? नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड जीता। हारा कौन सर? तो मोहन बगान हारा, पहली बार जीता है नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड। इसके अलावा अगर हम बात करें दुरंत कप की शुरुआत कब की गई थी? 1888 में, पहली बार शिमला में खेला गया। इस बार झारखंड में भी इससे संबंधित मैचेस हुए थे। सबसे ज़्यादा बार कौन जीता है? मोहन बगान। आगे है फ्रांस के राष्ट्रपति एमेनुअल मैक्रॉन को कौन सा प्रतिष्ठित सम्मान दिया गया है? Nobel peace prize, oh sorry Olympic order. <coughs> कौन सा अवार्ड दिया गया? तो ओलंपिक ऑर्डर इन्हें दिया गया है, नोबेल पीस प्राइज नहीं, वो दिमाग में एकदम से आ गया। ओलंपिक ऑर्डर इन्हें दिया गया है, ओलंपिक ऑर्डर से इन्हें सम्मानित किया गया है फ्रांस के राष्ट्रपति एमेनुअल मैक्रॉन को। आगे है जेपी जयप्रकाश नारायण एयरपोर्ट, जो कि करंट अफेयर की न्यूज़ में घूमा है सर रिसेंटली। कहाँ पर है? पटना, राजधानी Bihar में। यहाँ पे एडवाइजरी जारी करी गई कि भैया जो भी लोग विदेशों से भारत आ रहे हैं और उतर रहे हैं जयप्रकाश नारायण इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे, उनकी प्रॉपर स्कैनिंग होनी चाहिए, कहीं उन्हें मंकी पॉक्स की बीमारी तो नहीं है। इसकी प्रॉपर स्कैनिंग हुई है। <clears throat> चलिए नेक्स्ट है ट्वेंटी थर्ड लॉ कमीशन, ये आपको मिलेगा सर एक सितंबर से लेके इकतीस अगस्त 2027 तक। अगर हम बात करें लॉ कमीशन की स्थापना कब हुई थी, तो 1833 अधिनियम के माध्यम से 1834 में लॉ कमीशन की स्थापना हुई थी। पहले जो सदस्य इसके मिल जाते हैं वो मैक्योले थे। इसके साथ साथ लॉ कमीशन भारत में जब स्थापित किया गया 1955 में, इसके अलावा पहले लॉ कमीशन के भारतीय अध्यक्ष जो आज़ाद भारत में आपको मिलते हैं उनका नाम था एम सी शीतलवाड़। ये वही एम सी शीतलवाड़ है जो इस देश के चीफ जस्ट, इस देश के अटॉर्नी जनरल महान्यायवादी के पद पर भी बैठे थे। <coughs> तो ये सब चीज़ें मैं ऑलरेडी आपको करवा चुका हूँ कवर, रिवीजन हो रही है अभी आपकी। आगे है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ब्रुनेई में सुल्तान हाजी हसन बल बोलकिया के निमंत्रण पर आधिकारिक यात्रा पर ब्रुनेई पहुंचे। बताइए ब्रुनेई की राजधानी क्या है? तो बंदर सेरी बेगवाना, बेगवान इसकी राजधानी है। ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ के राजा का नाम हसनल बोलखिया इनके राजा हैं। ऐसे ही मैंने एक वीडियो में देखा था और थोड़ा सा पढ़ा था कि जो ब्रुनेई के राजा हैं उनका एक भाई था, उनका एक भाई है बेसिकली, और उसके नाम दुनिया में सबसे ज़्यादा पैसा खर्च करने का रिकॉर्ड है। शायद उसने एक दिन में दस करोड़ रुपए खर्च किए और ऐसा पैसा उसने दस साल तक खर्च किया है। <clears throat> ऐसा कोई रिकॉर्ड है उसके नाम।
<laughs> कितना पैसा? एक दिन में दस करोड़ और दस साल तक। बहुत ही अमीर है भाई ये, बहुत ही अमीर, पूरी दुनिया के सबसे अमीर अड़सठवें व्यक्ति हैं ये। और एक समय में 1980 के दशक में पूरी दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति थे ये। पूरी दुनिया के पर कैपिटा इनकम यहाँ लोगों की बहुत ज़्यादा है। कितनी है? प्रति वर्ष उनतीस लाख रुपए कमाते हैं यहाँ के लोग। भारत में कितने कमाते हैं? ढाई लाख प्रति वर्ष पर कैपिटा इनकम अगर आप देखेंगे तो। चलिए जी, इसके अलावा हम सभी लोग जानते हैं वॉरसे पोलैंड, ये रशिया और ये आपको मिल जाएगी सर यूक्रेन की राजधानी। नेक्स्ट है बायो एनर्जी टेक एक्सपो निम्नलिखित में से कहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया? Bio energy tax expo, tech expo, तो ये आपको मिल जाएगा सर नई दिल्ली में। कहाँ मिल जाएगा? ये आपको देखने के लिए मिल जाएगा न्यू दिल्ली में। ऑप्शन नंबर सी सवाल का सही जवाब है हरदीप सिंह पुरी। और एक तरफ आपको मिलते हैं नितिन गडकरी, दोनों ने अध्यक्षता करी थी, दोनों के चित्र यहाँ पर इस स्क्रीन पर आपको दिख रहे हैं। आगे है first solar power expressway Uttarakhand, oh sorry Uttar Pradesh, Uttar Pradesh और उत्तर प्रदेश में कहा तो बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे की हमने बात की थी। इसके अलावा सबसे लंबा कौन सा है? दिल्ली मुंबई। सेकंड कौन सा बन रहा है? गंगा एक्सप्रेसवे, जो कि उत्तर प्रदेश में है। सबसे ज़्यादा एक्सप्रेसवे किस राज्य में? यूपी में ही है। <clears throat> नेक्स्ट है Abhay Singh wins Tunku Muhriz trophy, तो इसका संबंध किससे है? स्क्वैश से है। किससे है सर? स्क्वैश से। एक चैंपियनशिप किससे संबंधित है? स्क्वैश से। किस खिलाड़ी को हराया था? चाइना के खिलाड़ी को। आगे है आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2025 का फाइनल कहाँ खेला जाएगा? लॉर्ड्स में। 2019 से 2021 पहला मिलता है, इसका विजेता न्यूजीलैंड था। 2021 से 2023 दूसरा मिलता है, इसका विनर ऑस्ट्रेलिया था। 2023 से 2025 मिलेगा, इसका विनर कौन होगा? तो भारत होगा। ठीक, ऑप्शन नंबर सी सवाल का सही जवाब है लॉर्ड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर। नेक्स्ट है प्रोजेक्ट नमन के पहले चरण को शुरू करने वाली रक्षा शक्ति कौन सी है जो रक्षा पेंशनों, पूर्व सैनिकों और उनके परिवारों को समर्पित समर्थन और सेवाएं प्रदान करेगी? द्विवेदी जी यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, इंडियन आर्मी की बात कर रहे हैं, उपेंद्र द्विवेदी जी करके <clears throat> चीफ ऑफ आर्मी आपको आपको मिल जाएंगे, उपेंद्र द्विवेदी जी। इंडियन आर्मी सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर था। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है 47 भारतीय मूल के लोगों को रेस्क्यू किया गया है, नौकरी के लिए गए थे बेचारे लाओस, और वहाँ पर इन्हें बंदी बनाकर इनसे भैया गलत तरीके से काम करवाया जाने लगा, धोखाधड़ी का, ऑनलाइन ठगी। इसके साथ साथ याद रखिएगा वो वितियाना करके इसकी कैपिटल आपको मिल जाती है, ये भी एक आसियान कंट्री है, आसियान देश है लाओस। <clears throat> नेक्स्ट है फाइनेंशियल ईयर 2025 में भारत की विकास दर कितनी बताई गई है? तो भारत की विकास दर यहाँ पर वर्ल्ड बैंक ने भी बढ़ा दी है और भारत की विकास दर कहा है कि सात प्रतिशत आपको देखने के लिए मिल सकती है, सेवन परसेंट। अजय बांगा वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष आपको मिल जाते हैं। कौन? अजय बांगा वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। नेक्स्ट देखिए, आगे है बिहार कृषि विश्वविद्यालय ने अनुसंधान निदेशालय के नाबार्ड बोर्ड द्वारा प्रायोजित भौगोलिक संकेत क्षेत्रीय सुविधाओं का आयोजन निम्नलिखित में से किस स्थान पर किया है? तो ये भागलपुर आपको देखने के लिए मिलेगा। जीआई एक्ट आपको मिल जाता है उन्नीस सौ निन्यानवे, पहली भारत की वस्तु जिसे जीआई टैग दिया गया था। दार्जिलिंग की चाय 2004 में आपको ये देखने के लिए मिलती है। इसके साथ साथ अगर हम बात करें नाबार्ड की स्थापना, national bank for agriculture research development, इसकी स्थापना की अगर हम बात करें तो इसकी स्थापना बेसिकली कब हुई थी? 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को छठे पंचवर्षीय योजना के दौरान इसकी स्थापना जो है उसे किया गया था। इसका हेडक्वार्टर मौजूद है मुंबई में। <clears throat> नेक्स्ट है ई श्रम। ई श्रम को कब लॉन्च किया गया था? 26 अगस्त 2021 को इसे लॉन्च किया गया था। इसके तहत मैंने बहुत सारी चीज़ें समझाई थी आपको कि 38 करोड़ लोगों को, 38 करोड़ अन अनऑथोराइज्ड या ऐसा काम जो परमानेंट नहीं है, वो वाले जो लेबर थे उनको यहाँ पे रजिस्टर करने की बात की गई थी। और फिर कैसे पैसा दिया जाएगा, कैसे स्कीमों का लाभ दिया जाएगा, कैसे उन तक रोज़गार पहुँचाया जाएगा, उसके बारे में हमने पढ़ा था। अभी तक 30 करोड़ लोग इससे पंजीकरण कर चुके हैं। आगे है यूपी के किस शहर में तीन दिवसीय सशस्त्र सेना महोत्सव का आयोजन आपको देखने के लिए मिलेगा? तो ये आपको देखने के लिए मिलेगा सर राजधानी लखनऊ में। ठीक, नेक्स्ट है तेईसवां एडिशन ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत का स्थान क्या है सर? 40 है। टॉप करने वाली कंट्री कौन सी थी? तो सर स्विट्ज़रलैंड आपको यहाँ पर टॉप करने वाली कंट्री के रूप में देखने के लिए मिलता था। ठीक, Switzerland, Sweden, United States of America top तीन कंट्री। भारत का स्थान 40 है। आउट ऑफ 132 कंट्रीज था। इस रिपोर्ट को जारी किया जाता है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी और एक और बेसिकली ऑर्गेनाइजेशन है, बट मेन है world intellectual property. World intellectual property organisation का हेडक्वार्टर आपको जनेवा स्विट्जरलैंड में मिलता है। वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन दिवस या world international property, world sorry world intellectual property, विश्व बौद्धिक संपदा, मैंने दोनों बार शायद गलत बोला है, थोड़ा सा गला <coughs> खराब हो रहा है जिसके चलते रिदम में थोड़ा पॉइंट एक आधा गलत निकल रहा है। तो वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर जनेवा स्विट्जरलैंड में है। वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी दिवस जो मनाया जाता है सालाना 26 अप्रैल को मनाया जाता है, विश्व बौद्धिक संपदा दिवस। इंपॉर्टेंट है सर क्वेश्चन। 2023 की आपको रैंक देखने के लिए मिल रही है, 2024 में इसे जारी किया गया। Huge jump from 81 in 2015 and 40 in 2022। तो ये आप देख सकते हैं कि 2015 में इसमें हमारा स्थान इक्यासी था, आज हमारा स्थान 40 है। बहुत बढ़िया यार।
आगे है अपराजिता बिल किसने पास किया है? पश्चिम बंगाल की विधानसभा ने इसे पास किया है। बहुत अच्छे से मैंने समझाया था कि क्या क्या इसमें क्लाउजेज जो हैं उसे रखा गया है। 9 अगस्त 2024 की घटना कोई भूला नहीं है। आरजी खेर मेडिकल कॉलेज में क्या हुआ उसे हम सब जानते हैं। आगे है sir Kaynes Semicon private limited semiconductor plant बनाने के लिए कैबिनेट ने कहां पर मंजूरी दे दी है सर? सनंद गुजरात में। 2021 से लेके 2024 तक कुल मिला के पांच सेमीकंडक्टर प्रोजेक्ट को मंजूरी दे चुका है भारत सरकार। ये एक दिन में 60 लाख चिप्स का निर्माण करेगी। ठीक है, ये जो बेसिकली लगाया जाएगा सेटअप, एक दिन में 60 लाख चिप्स का ये निर्माण करेगी। 3300 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट आपको देखने के लिए इसमें मिल जाती है। नेक्स्ट है, शंभू सीमा पर विरोधी प्रदर्शन कर रहे किसानों से जुड़ने के लिए सुप्रीम कोर्ट द्वारा गठित तटस्थ उच्चाधिकार प्राप्त समिति के अध्यक्ष कौन है? न्यायमूर्ति Nawab Singh. Option number C इस सवाल का सही जवाब है, न्यायमूर्ति नवाब सिंह इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। नेक्स्ट है <clears throat> धनुष श्रीकांत जो कि बेसिकली करंट अफेयर की न्यूज़ में रहे थे, डीफ शूटिंग चैंपियनशिप करवाई गई थी, वहां इन्होंने गोल्ड मेडल जीता। तो शूटिंग इस सवाल का सही जवाब है, ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का सही जवाब है शूटिंग। चित्र यहाँ पर आप देख सकते हैं, तीनों को ही मेडल मिला है। आगे है लॉरियल पेरिस के ब्रांड एम्बेसडर ऐश्वर्या राय बच्चन के साथ अब और कौन है? तो ये है ऐश्वर्या राय बच्चन के साथ साथ और कौन ब्रांड एम्बेसडर है? आलिया भट्ट। <coughs> ये भी हमने बहुत अच्छे से पढ़ा था। आगे है सर थ्री डी म्यूजियम कहाँ बनाया जाएगा? वाराणसी में बनाया जाएगा सर थ्री डी म्यूजियम, ये आपको देखने के लिए मिल जाएगा थ्री डी वैदिक म्यूजियम वाराणसी उत्तर प्रदेश में। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने हाल ही में औरंगाबाद, देहरी और सासाराम शहरों में पीने के लिए किस नदी के पानी से आपूर्ति करने के उद्देश्य से तेरह सौ सैंतालीस करोड़ रुपए की परियोजना की आधारशिला रखी है? सोन नदी। ऑप्शन नंबर सी सवाल का सही जवाब है सोन रिवर। नेक्स्ट है, Bihar सरकार विभाग के हाल ही में भारतीय पुलिस सेवा आईपीएस अधिकारी को Bihar का नया महानिदेशक डीजीपी नियुक्त किया गया है। इनका नाम आपको क्या मिल जाएगा? तो इनका नाम आपको मिल जाता है आलोक राज जी। ठीक, क्या नाम मिलता है? तो इनका नाम यहाँ पर आपको मिल जाता है Alok Raj. Option number D इस प्रश्न का सही जवाब है। रविंद्र सिंह भाटी की अगर हम बात करें तो ये डीजी हैं सीआईएसएफ के। डीजी होता है डायरेक्टर जनरल, किसके डीजी हैं? सीआईएसएफ के डीजी मिल जाएंगे। सर बी श्रीनिवासन जी की अगर हम बात करें तो बी श्रीनिवासन जी आपको मिल जाते हैं डीजी एनएसजी के। डीजी मतलब डायरेक्टर जनरल किसके? National security guard, national security guard के ये आपको डीजी यहाँ पर देखने के लिए मिल जाते हैं। संजीव रैना जी की अगर हम बात करें तो ये आपको मिलते हैं एडिशनल डीजी आईटीबीपी के। <coughs> एडिशनल DG ITBP Indo Tibetan border police की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं। तो सवाल का सही जवाब है आलोक राज जी, इस सवाल का सही जवाब आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट है सर, बेंगलुरु के सिद्धार्थ अग्रवाल ने हाल ही में कौन सी उल्लेखनीय उपलब्धि हासिल की है? वह हासिल करने वाले सबसे उम्र दराज भारतीय बन गए हैं। इन्होंने कंप्लीट किया है सर, इंग्लिश चैनल को क्रॉस किया है। इंग्लिश चैनल आपको मिलता है इंग्लैंड और फ्रांस के दरमियान देखने के लिए, जिसकी लंबाई 42 किलोमीटर्स आपको देखने के लिए मिलती है। इनकी एज है 49 ईयर्स, 49 की आयु में, ठीक है। आरती साहा के बारे में हमने पढ़ा था जब इस क्वेश्चन को डिस्कस किया था। आरती साहा ने ये काम करके दिखाया था 1959 60 के अंदर और 1960 में इन्हें दिया गया था पद्मश्री। क्लियर, पद्मश्री। तो ये यहाँ पर इंग्लिश चैनल आप देख सकते हैं फ्रांस और ब्रिटेन के बीच में। A journey from black gold to white gold. Black gold बोले तो ऑयल, तेल, और वाइट गोल्ड बोले तो आपको मिलता है सर क्या, लिथियम। इस किताब को किसके द्वारा लिखा गया? Kuldeep Gupta. Option number C सवाल का सही जवाब था, Kuldeep Gupta is a correct answer. मगर एक चीज़ है, मतलब शायद आप भी नोटिस कर रहे होंगे कि आंसर बहुत जल्दी जल्दी क्लिक कर रहे हैं। सर देखो, मैं हमेशा मानता हूँ ये चीज़, मैं इंसान हूँ sir, I am not a machine, मैं मशीन नहीं हूँ सर, ना ही मेरे अंदर कोई भगवान ने कोई कंप्यूटर सेट करके भेज दिया है कि मैं इस क्वेश्चन का आंसर देखते ही बोलूँगा कि हाँ इस सवाल का सही जवाब ये है और आगे बढ़ जाऊँगा। इतना आसान नहीं है, बट फिर भी आंसर बहुत जल्दी क्लिक कर रहा हूँ। मैंने हमेशा ये चीज़ बोली है, जब जब टाइमर चल रहा होता है ना, तब तक क्लिकिंग थोड़ी सी स्लो हो जाती है। भाई मेरी तो हो जाती है, मैं सच बता रहा हूँ। मैं पहले व्यक्तिगत तौर पे एक्सपेरिमेंट करता हूँ सर, फिर आपके ऊपर वो डालता हूँ वो चीज़, तो मेरी तो स्लो हो जाती है। बट जब टाइमर नहीं चल रहा होता ना, सीधा सीधा क्लिक करता है। मैं बिना पढ़े बता सकता हूँ सर, आर्चरी सवाल का सही जवाब है। पहले भारतीय बने जिन्होंने आर्चरी में मेडल जीता है 2020 में। इससे पहले भी इन्होंने मेडल जीता था, वहाँ ब्रॉन्ज जीता था, इस बार गोल्ड जीता है। कितना दूर मारा है, क्या इनका स्कोर था, मैं सब बता सकता हूँ। और क्या क्या उस दिन डिस्कस किया था, एक एक पॉइंट वर्ड टू वर्ड बता सकता हूँ। भूटान क्या ना ना सब बता सकता हूँ। तो जल्दी जल्दी क्लिक करता है। मैंने ये चीज़ देखी है जब टाइमर को एक तरीके से नज़रअंदाज कर दिया जाता है तो ठीक। क्या नाम है सर इनका? Harvinder Singh ji, Paris Olympic, Paris Paris para Olympic में। मोटो आपको मिलता है alone we go faster but together we go further, ठीक है। शुभांकर आपको मिल जाएगा पैरा ओलंपिक फ्रेग, ये इसका शुभांकर आपको देखने के लिए मिलेगा, ये मस्केट मिलेगा, दोनों इंपॉर्टेंट है। अभी रैंकिंग आप पता है थोड़ी बहुत बदल गई है क्योंकि भारत को और भी मेडल मिल गए, 27 कल तक मिले हुए थे और अब गोल्ड की संख्या क्या हो गई है, अब गोल्ड की संख्या यहाँ पे 6 हो गई है, ब्रॉन्ज मेरे ख्याल से 12 हो गए, अब 27 मेडल हो गए थे कुल मिला के।
आगे है पेरिस ओलंपिक, धर्मवीर जी ने गोल्ड जीता है सर। क्या जीता है? तो धर्मवीर जी ने गोल्ड यहाँ पर जीता है निम्नलिखित में से किसमें? तो क्लब थ्रो 51 इवेंट में। ऑप्शन नंबर डी सवाल का सही जवाब है, क्लब थ्रो 51 इवेंट में। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सारे मेडल्स लगा दिए थे, ये मैं करवा चुका हूँ आपको बहुत अच्छे से कवर। नेक्स्ट है I T T F international table tennis federation का पहला भारतीय राजदूत किसे नामित किया गया है? इसकी स्थापना 1926, 1926। सवाल का सही जवाब क्या है? शरद कमल इस सवाल का सही जवाब है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट है फाइनेंशियल ईयर 2024 के लिए भारत के 10 सबसे बड़े राज्यों में तीन राज्यों के ने सबसे अधिक सकल घरेलू उत्पाद वृद्धि दिखाई है। वो कौन-कौन से हैं? तेलंगाना, तमिलनाडु और राजस्थान। ऑप्शन नंबर सी सवाल का सही जवाब है। भारत की 8.2 थी और तेलंगाना की 9.2 थी। तेलंगाना, तमिलनाडु, राजस्थान, वेस्ट बंगाल, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, मध्य प्रदेश, Bihar इस सूची में अभी आपको कहीं नज़र नहीं आता है, बट घबराने की आवश्यकता नहीं है सर, आने वाले समय में Bihar भी अपना यहाँ पर नज़र आएगा। लातूर के अंदर बी आर अंबेडकर साहब का स्टैचू ऑफ नॉलेज आपको मिल जाएगा, 75 फीट की ऊंचाई थी, मैंने ऐसे ही पढ़ाया था। और विश्व शांति बुद्धा विहार, इसके अलावा इसे क्लोन मतलब इसके जैसा एक और भी है, वो कहाँ पर है? तो वो आपको देखने के लिए मिलेगा कर्नाटका में। ठीक है, कहाँ मिलेगा? कर्नाटका में वो आपको देखने के लिए मिल जाता है। <clears throat> नेक्स्ट देखिए, विषाणु युद्ध अभ्यास, विषाणु युद्ध अभ्यास ये कहाँ करके देखा गया था? अजमेर में। ठीक है, विषाणु युद्ध अभ्यास आपको कहाँ मिल जाता है? तो ये आपको मिल जाता है सर देखने के लिए अजमेर में। मैंने बताया था मंकी पॉक्स के चलते ये विषाणु युद्ध अभ्यास एक तरीके से देखने के लिए मिला। नेक्स्ट है टीचर अवार्ड 50, मैंने कल ही पढ़ाया है ये, तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है सारे। तो टीचर अवार्ड कुल मिला के 50 टीचर्स को दिया गया है, पचास पचास हज़ार की राशि, एक सिल्वर मेडल और एक सर्टिफिकेट दिया गया है। Bihar के कौन है? तो Bihar के आपको मिल जाएंगे मीनाक्षी कुमारी जी और सिकंदर, सिकंदर कुमार सुमन साहब। इनके बारे में संपूर्ण जानकारी मैंने आपको दे दी थी। 5 तारीख को मनाते हैं टीचर्स डे, मैंने बताया था मध्य प्रदेश, झारखंड, पश्चिम बंगाल और Bihar, ये आपको याद रखने हैं। आगे है इंटरनेशनल सोलर फेस्टिवल, कहाँ आपको देखने के लिए मिलेगा? दिल्ली में देखने के लिए मिलेगा। इंटरनेशनल सोलर अलायंस की स्थापना की गई थी 2015 में, सीओपी करवाया गया था 2014 में पेरिस के अंदर। इसके अलावा 2015 में स्थापना हुई इंटरनेशनल सोलर अलायंस की, हेडक्वार्टर गुरुग्राम में है। इसके अलावा अगर हम बात करें, अजय माथुर उसके अध्यक्ष थे, 120 से अधिक कंट्री साइन कर चुकी हैं। इस सवाल का सही जवाब दिल्ली आपको मिल जाएगा। <clears throat> नेक्स्ट है जल संचय जल भागीदारी, इस क्वेश्चन को मैंने कल आपको कवर करवा दिया था। सूरत सवाल का सही जवाब है। बजट वजट क्या रखा गया डिस्कस हमने किया था। जल जीवन मिशन और अटल भूजल योजना, मैंने ये दोनों पढ़ाई थी कल। एक चीज़ मिस हो गई थी यार, अब बोलोगे क्या सर वनडे में तो कुछ मिस नहीं हुआ, पूरा करा दिया था मैंने। एक जो चीज़ मिस हुई थी ना, वो मैं आज स्टार्टिंग में जब मैंने इसको किया ना, जब वो Bihar वाला क्वेश्चन आया तेरह सैंतालीस करोड़ वाला सोन नदी, तब मेरे दिमाग में वो चीज़ क्लिक, क्लिक करी कि यार वो कल अटल भूजल योजना में एक पॉइंट कम बताया, उसको आज लिख लीजिए सर, अटल भूजल योजना। ये क्वेश्चन सर, ऐसे क्वेश्चन बैंकिंग में आपको दिखते हैं, स्टेट पीसीएस में दिखते हैं। इस योजना को ना दो तरीके से चलाया गया है सर। इसे वर्ल्ड बैंक ने फंड किया था। किसने फंड किया था इसे सर? वर्ल्ड बैंक के द्वारा फंड किया गया था। और इसमें आपको इंडियन गवर्नमेंट भी मिल जाएगी, भारत सरकार, इंडियन गवर्नमेंट। तो 50% पैसा भारत सरकार ने दिया था, 50% पैसा वर्ल्ड बैंक ने दिया था। टोटल बजट इसके लिए रखा गया था 6000 करोड़। तो 3000 करोड़ वर्ल्ड बैंक ने दिया था और 3000 करोड़ भारत ने दिया था। तो आप समझ सकते हैं कि वनडे में तो कोई भूमिका नहीं है, मगर हाँ बैंकिंग वैंकिंग के एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस आज भी देखने के लिए मिलते हैं। सवाल का सही जवाब सूरत था, सूरत गुजरात। चौबीस आठ सौ रेन वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर जो है बनाए जाएंगे अक्रॉस गुजरात। कितने स्टेडियम? तो भैया 18 स्टेडियम और 827 फुटबॉल ग्राउंड का निर्माण करेगा उत्तर प्रदेश। सबसे ज़्यादा क्रिकेट स्टेडियम भारत में कहाँ पर है? तो ये आपको मिलते हैं महाराष्ट्र में, कुल मिला के 7 stadium. Producing of domestic steel 2034 तक कितनी करने का लक्ष्य रखा गया है? 500 मिलियन टन, पीयूष गोयल ने ऐलान किया था। सबसे ज़्यादा स्टील का प्रोडक्शन दुनिया में कौन सा देश करता है? तो वो करता है sir China, Bharat second number पे। <clears throat> नेक्स्ट है vice chairman of women commission, ये आपको Bihar की मिल जाती हैं सर, ये आपको नेशनल वुमेन कमीशन चेयरमैन मिल जाती है। सवाल का सही जवाब अपर्णा यादव है। और मैरजोन वी कमरन, इनके बारे में भी हमने पढ़ा था, इनके बारे में भी हमने समझे थे एक एक पॉइंट, ठीक है। तो ये कौन मिल जाती हैं? यूनाइटेड नेशंस के तरफ से commission of status of women chairman ये मिल जाती हैं, ऑप्शन नंबर ए। तो डी, सी, बी और ए चारों ऑप्शन हमने समझे थे, मगर सवाल का सही जवाब बी है, अपर्णा यादव जी। राजनाथ सिंह जी ने ज्वाइंट कमांडर कॉन्फ्रेंस पहली करवाई है, ये कहाँ पर इसकी अध्यक्षता करी है इन्होंने? तो लखनऊ के अंदर में। यहीं पर हमने अग्नि 4 के बारे में चर्चा की थी। भारत के प्रधानमंत्री कितनी बार सिंगापुर गए हैं भाई? 5वीं बार। लॉरेंस वोंग यहाँ के प्रधानमंत्री है सिंगापुर के। और थंगारमन, थंगारमन शंगू नहीं, हाँ शंगू थर्मन करके यहाँ के प्रेसिडेंट मिल जाएंगे। अजीब सा नाम है, ऑप्शन में टिक करना आसान है थोड़ा सा। तो ऑप्शन नंबर ए सवाल का सही जवाब है। यहाँ पे चार चीज़ों पर एग्रीमेंट हुआ था, हेल्थ, डिजिटल, सेमीकंडक्टर और स्किल डेवलपमेंट। इन पे यहाँ पर हस्ताक्षर हुआ था चार चीज़ों पर। चलिए नेक्स्ट है सर, सितंबर 2024 में भारत के नियंत्रक और महालेख परीक्षक ने सार्वजनिक ऑडिट में सहयोग को मजबूती करने के लिए किस देश के साथ ऑडिट निकाय पर हस्ताक्षर किए हैं? चलिए जी, सवाल का सही जवाब क्या है? सवाल का सही जवाब है यूएई। ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का सही जवाब था, यूएई इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर था। नेक्स्ट है, Indian Coast Guard participate in the head of Asian Coast Guard agencies meeting, ये कहाँ करवाई गई थी? साउथ कोरिया में। ऑप्शन नंबर बी सवाल का सही जवाब था, साउथ कोरिया इस क्वेश्चन का सही आंसर था। इंडियन कोस्ट गार्ड की स्थापना एक फरवरी 1977 को की गई थी। ठीक, ये होमवर्क के रूप में है ये क्वेश्चन, ज़्यादा टाइम भी नहीं लिया मैंने, कुल मिला के शायद चौंतीस मिनट के आसपास लिए होंगे। तो एस ए एफ पुरुष under twenty championship football tournament, South Asian football federation पुरुष अंडर ट्वेंटी चैंपियनशिप टूर्नामेंट का विजेता कौन रहा है? इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश या फिर श्रीलंका? इस सवाल का सही जवाब कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर दीजिएगा। और एक क्वेश्चन मैंने और छोड़ा था स्टार्टिंग में, उसका जवाब भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दीजिएगा। बाकी डेली बेसिस पर दस बजे करंट अफेयर अपने होते ही हैं, तो मिलते हैं सोमवार, मतलब परसों मिलते हैं, मतलब बेसिकली कल मिलते हैं सोमवार को, और फिर वहाँ पर दस बजे अपना कार्यक्रम जो है उसे पूरा करते हैं। साथ के साथ सोमवार से मैं स्टार्ट करवाने वाला हूँ करंट अफेयर के साथ साथ फर्स्ट इन इंडिया, भारत में पहला, ठीक है, क्योंकि हमारा इन्वायरमेंट वाला टॉपिक जो है कंप्लीट हो गया था, अब करंट के साथ फर्स्ट इन इंडिया हम कवर करेंगे। तो बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, thank you so much, God bless you.